Gauss Seidel method, very good. Gauss Seidel method में solve by Gauss Seidel method, ये पहला कैलकुलेटर पे सॉल्व करो रे, ये मैं लिखता हूं तब तक कैलकुलेटर पे सॉल्व करो तो और थोड़ा टाइम बचेगा। यस, क्या मैसेज डाला है तुझे नहीं समझा है। ओके, हाँ ये इक्वेशन तो सॉल्व करो पहला, हमें एम पता चलेगा। Yes please, what is the aim of this, हमें लास्ट में क्या लाना है, what is x, what is y, what is z. अच्छा थोड़ा अलग मिल रहा है, मतलब राउंड फिगर नहीं है। एक्स आ रहा है 3.57 1.9260। चलो बच्चे लोग अभी चार्ज हो गए, वेरी गुड। जरा सामने देखिए ना प्लीज, जरा साइड में कैलकुलेटर रखिए, सामने देखिए। जिनका कैलकुलेटर पे बिजी है, हाथ जोड़ के विनती है, ये जो सुनने का है ना वो मौका मेन है। कैलकुलेटर वाला बाद में भी सीख सकते हो, चेक कर सकते हो, भरोसा रखिए अपने भाई बंधु ने ये आंसर भेजा है तो ज्यादा दिमाग मत चला, आंसर आया है। सामने का देखो, जो लोग लेट आए, अरेंजमेंट जेकोबी के जैसा, मतलब क्या है, आ, पहला इक्वेशन कौन सा, दूसरा कौन सा, तीसरा कौन सा, ये इंपॉर्टेंट है, अपने हिसाब से नहीं ले सकते। सो इक्वेशन का सीक्वेंस डिसाइड कैसा होता है, तो फर्स्ट कॉलम में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, फर्स्ट कॉलम में सबसे बड़ा नंबर ये 27 है, तो ये पहला इक्वेशन। जो सबसे बड़ा नंबर है वो फर्स्ट कॉलम का सबसे बड़ा नंबर मतलब पहला इक्वेशन। सेकंड कॉलम में सबसे बड़ा नंबर कौन है, तो 1 है, ये तो 6 है, ये 15 है। अच्छा, ये सेकंड कॉलम में जो सबसे बड़ा नंबर है वो सेकंड हो गया।
थर्ड कॉलम में सबसे बड़ा कौन है? 54, वेरी गुड, 54, तो ये थर्ड हो गया। तो पहले में जो सबसे बड़ा है वो पहला इक्वेशन, दूसरे में जो सबसे बड़ा है वो दूसरा, तीसरे में जो सबसे बड़ा है वो तीसरा। चलिए अरेंजमेंट तो कर लेता हूँ। पहला इक्वेशन है 27x 6y minus z is equals to 85। दूसरा है 6x plus 15y plus 2z is equal to 72। फिर x plus y plus 54z is equal to 110। Ladies and gentleman please, ये पिक्चर तुम लोग के सामने है। अभी फॉर्मूला कैसा बनाते हैं वो भी देख लो एक बार। फॉर्मूला कैसा बनाते हैं, फॉर्मूला जो पहला वाला है यहाँ से x निकलेगा तो 85 तो है ही, 6y और माइनस जेड को उधर भेज देना, 85 को वहाँ पर ही रखना, 6y को उधर भेजिए, z को उधर भेजिए। हाँ 27x में से 27 को भी भेज दीजिए, डन। दूसरे में 72 है, 6x उधर जाएगा, 2z भी उधर जाएगा, यानी 15y में से 15 से डिवाइड कर लेना। 72 है, सॉरी 110 है, x उधर गया, y भी उधर गया, 54z, यस। चलो ये अरेंजमेंट फॉर्मूला ये सब हो गया है, सब लोग एक बार ध्यान से सुनिए। अभी इंपॉर्टेंट क्या है, इटरेशन नंबर 1, एक बार सुनिए, बाद में फिर तुम लोगों को रुकाऊँगा नहीं। इटरेशन में क्या होता है मैं बताता हूँ। यहाँ पर x का वैल्यू का जरूरत नहीं है, यहाँ पर खाली y और z चाहिए, वो भी टेम्पररी। X का वैल्यू का जरूरत नहीं, मैंने बोला y और z चाहिए, वो भी टेम्पररी। इसमें क्या लेटेस्ट वैल्यू यूज होता है, लेटेस्ट। X मिला तुरंत यूज करना है, y मिला तुरंत यूज करना है, जो अपडेटेड है उसको लेना है, पुराना वाला भूल जाना है, अपडेटेड वैल्यू लेना है। तो जरा ये इक्वेशंस अपने नोटबुक में लिखिए ना, मैं स्क्रीन स्लाइड करूँगा ना तो तुम लोगों का इक्वेशंस गायब हो जाएगा, तो पुट करने का मारामारी। सब लोग इक्वेशन लिखो 2 मिनट में, ये, ये फॉर्मूला लिखो, सॉरी फॉर्मूला लिखो 2 मिनट में प्लीज।
यस प्लीज। अभी इसमें क्या है, एक बार सुनिए, मेरा बातचीत सुनिए, विनंती है, तुम लोग घाई मत करो, बाद में फिर तुम लोग बोलोगे समझा नहीं है। इसमें y और z का वैल्यू जीरो डालिए, y और z जीरो डाला तो 85 बाई 27 इसका आंसर आता है 3.1481। अभी ये सॉल्व करने के टाइम पे यहां पर z का वैल्यू डालिए और x का लेटेस्ट वैल्यू डालिए, ये जो मिला है ना ये वैल्यू डालना है लेटेस्ट। तो यहां पर तुम लोग x y z इंडिपेंडेंटली नहीं कर सकते हो, x होने के बाद ही y मिलेगा और y होने के बाद ही z मिलेगा, ध्यान में रखिए। तो x का लेटेस्ट वैल्यू डालिए, ये आता है 3.5408। आगे का सुनिए, अभी x और y नया वाला है, ये इधर पुट करो, इसमें, इसमें पुराना वाला y भूल जाओ, जो लेटेस्ट वैल्यू है y का, लेटेस्ट वैल्यू है x का, वो z में डालिए 1.9132, ये वैल्यूज है। फिर y टेम्पररी लगेगा, ये ऊपर का y टेम्पररी ले लो, z भी टेम्पररी ले लो। व्हाट इज नेक्स्ट, यहां पर x2, y2 and z2 मिलेगा। इसमें y डालो और z डालो, x2 मिलेगा 2.4322। Y निकालने में लेटेस्ट x मिलेगा और z मिलेगा, लेटेस्ट x और z पुट करेंगे 3.5720। और लास्ट वाले में लेटेस्ट x लेटेस्ट y डालिए, ये आता है 1.9258। तो जितने मेंबर्स यहाँ पर अवेलेबल है अभी तुम लोग कैलकुलेशन में पार्टिसिपेशन कर सकते हो। जरा सोचिए कि अगले वाले में क्या होगा। Iteration, yes, iteration number, iteration number 3, यहां पर y लगेगा, थोड़े टाइम के लिए लगेगा 3.5720। Z भी लगेगा लेकिन थोड़े टाइम के लिए लगेगा 1.9258, थोड़े टाइम के लिए। सो यहां से लेटेस्ट x मिलेगा, लेटेस्ट y मिलेगा, लेटेस्ट z मिलेगा। किधर गायब हो गए रे? हिम्मत है तो डालो ना आंसर। 2.4257, 3.5729, 1.9260।
X is very good very good लोग अभी भी है, लगे हुए। कैलकुलेटर फास्ट वापरने को आना चाहिए रे। इटरेशन नंबर फोर वाई लगेगा। जेड लगेगा। X four Y four Z four two point four two five six three point five seven three zero one point nine two six zero. एक बार चेक करो अपना जो एम था डायरेक्ट कैलकुलेटर पे सॉल्व करके जो आया था 2.4255 था 3.5730 अरे जीत गए हम। ये सामने देखो, ये अपना एम है ना ऑलमोस्ट मैच हो गया ऑलमोस्ट तो चार इटरेशन डन सो एक्स का वैल्यू 2.4256 चलेगा। वाई तो एग्जैक्ट मैच हुआ है। तो जे गॉस सेडल में तीन से चार इटरेशंस में हो जाता है, चार इटरेशन तक हो जाता है। लेटेस्ट वैल्यू यूज़ करते हैं इसके लिए, लेटेस्ट। तो चलता है इतना आगे पीछे चलता है सो हम एक नंबर आगे पीछे, बाकी सब तो सेम ही हुआ है। ये हमारा मैच हो गया तो फोर्थ इटरेशन में मैच हो गया। वैसा तो थर्ड में भी नज़दीक आया था, लेकिन ये बहुत ज़्यादा क्लोज है। बताओ, समझा है कि नहीं समझा है? Hello please.